Hey guys, welcome back to another video. तो गाइस आज की इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं Vivo V29 के बारे में, जो कि जल्दी लॉन्च हो जाएगा। और आज की इस वीडियो के अंदर हम स्मार्टफोन के Unboxing के साथ साथ इसकी सारी स्पेक्स और इसका रिव्यू भी करेंगे और इसकी एक्सपेक्टेड प्राइस भी आपको बताऊंगा। तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग और काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव होने वाली है। तो आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि आपने वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखना है। वीडियो कहीं से भी पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल के आइकन को प्रेस कर दें ताकि आपको ऐसी और इंटरेस्टिंग वीडियोज़ जो हैं वो देखने को मिलती रहें। तो बगैर किसी देरी की वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले अगर Unboxing एक्सपीरियंस की बात करें तो बॉक्स कंटेंट के अंदर आपको आपका स्मार्टफोन देखने को मिल जाता है, एक टीपीयू सिलिकॉन कवर देखने को मिल जाता है। यहाँ पर आपको चार्जिंग अडाप्टर और टाइप सी केबल जो है वो देखने को मिल जाती है। स्मार्टफोन की बात की जाए तो स्मार्टफोन का डिज़ाइन और बिल्ड क्वालिटी काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत है। स्मार्टफोन का जो डिज़ाइन है मेनली वो काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत है। यहाँ पर आपको फ्रंट के ऊपर एज पैनल देखने को मिल जाता है। इसके अलावा यहाँ पर आपको काफ़ी अच्छा डिस्प्ले देखने को मिल जाता है। बैक साइड के ऊपर जो डिज़ाइन है वो भी काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत है। यहाँ पर आपको काफ़ी प्यारा बैग देखने को मिल जाता है जो कि ग्लास बैग के साथ ये स्मार्टफोन आता है। प्लास्टिक फ्रेम स्मार्टफोन के अंदर आपको देखने को मिल जाता है। तो स्मार्टफोन का डिज़ाइन नो डाउट काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत है। इस स्मार्टफोन के अंदर आपको I P sixty eight की रेटिंग भी देखने को मिल जाती है। तो यहाँ पर आपको काफ़ी अच्छी, आप इसको पानी के अंदर भी यूज़ कर सकते हैं। इसके साथ साथ ये स्मार्टफोन आपको three point five jack provide नहीं करता है। स्मार्टफोन के अंदर आपको डुअल सिम का सपोर्ट देखने को मिलता है। एक्सपेंडेबल मेमोरी कार्ड आप इसके अंदर नहीं लगा सकते। और यहाँ पर आपको टाइप सी की पोर्ट के साथ स्टीरियो स्पीकर का सेटअप जो है वो देखने को मिल जाता है। फ्रंट पंच होल आपको देखने को मिल जाता है। फ्रंट डिस्प्ले की बात की जाए तो यहाँ पर आपको देखने को मिलता है six point seven eight inches का एक एमोलेड पैनल जो कि कर्व डिस्प्ले के साथ आता है ये स्मार्टफोन। और यहाँ पर आपको वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट देखने को मिल जाता है। H D R ten plus को ये सपोर्ट करता है। टेन बिट डिस्प्ले है तो यहाँ पर आपको कलर्स काफ़ी अच्छे देखने को मिलने वाले हैं। Twenty into nine aspect ratio आपको देखने को मिल जाता है। ये full H D plus panel है तो यहाँ पर टेन एटी पी से थोड़े से ऊपर के रेजोल्यूशन आपको देखने को मिल जाते हैं। फ्रंट पंच होल आपको देखने को मिल जाता है। यहाँ पर आपको 91% की जो है स्क्रीन टू बॉडी रेशियो देखने को मिलती है। तो यहाँ पर आपको बेजल्स तो बिल्कुल देखने को नहीं मिलते क्योंकि कर्व पैनल है, लेकिन यहाँ पर जो चिन है वो भी आपको काफ़ी कम देखने को मिल जाती है। ओवरऑल डिस्प्ले काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत और काफ़ी ज़्यादा प्यारा लगाया गया है। वीवो के डिस्प्ले जनरली काफ़ी अच्छे होते हैं। यहाँ पर आपको काफ़ी अच्छा कंटेंट एक्सपीरियंस रहने वाला है। डिस्प्ले वाइज साइड से आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। इसके ऊपर आपको नेटफ्लिक्स वगैरह के अंदर एच डी आर का ऑप्शन भी देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पर ओवरऑल आप इसके ऊपर काफ़ी अच्छा कंटेंट जो है वो वॉच कर सकते हैं। गेमिंग के अंदर भी आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, ऑल्दो ये गेमिंग फ़ोन नहीं है। सॉफ्टवेयर की बात की जाए तो इसके अंदर आपको एंड्रॉइड 13 देखने को मिलेगा। साथ में यहाँ पर फन टच ओएस 13 देखने को मिलेगा जो कि वीवो का अपना यू आई है। और इसके अंदर जो है आपको काफ़ी अच्छी फीचर्स जो है देखने को मिल जाते हैं। इस स्मार्टफोन के अंदर आपको देखने को मिलता है स्नैपड्रैगन सेवन सेवन एट जी जो कि स्नैपड्रैगन की तरफ से आने वाला है। काफ़ी अच्छा चिपसेट है। यहाँ पर आपको काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस देखने को मिल जाती है। एट जी बी की L P D D R four X RAM देखने को मिलेगी। साथ में यहाँ पर आपको to fifty six G B की U F S three point one की स्टोरेज देखने को मिल जाएगी। तो परफॉर्मेंस पार्ट स्मार्टफोन का डिसेंट है। इतना अच्छा यहाँ पर अगर कॉम्पिटिटर्स को देखा जाए तो ये कोई परफॉर्मेंस टारगेट स्मार्टफोन नहीं है, लेकिन यहाँ पर इस प्राइसिंग के हिसाब से आपको डेली टास्क के अंदर कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। ये स्मार्टफोन आपको सिक्सटी एफ पी एस के ऊपर गेमिंग भी करवा देगा, लेकिन ये कोई परफॉर्मेंस टारगेट स्मार्टफोन नहीं है। परफॉर्मेंस यहाँ पर आपको डिसेंट देखने को मिल जाएगी।
कैमरा सेटअप की बात की जाए तो बैक साइड के ऊपर आपको ट्रिपल कैमरा सेटअप देखने को मिलता है, जिसके अंदर आपका मेन सेंसर 50 मेगापिक्सल का है, 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड और 2 मेगापिक्सल का यहाँ पर आपको मैक्रो सेंसर देखने को मिलता है। फ्रंट के ऊपर आपको 50 मेगापिक्सल की सेल्फी देखने को मिल जाती है। इस स्मार्टफोन के अंदर आपको फ्रंट और बैक के ऊपर फोर के थर्टी एफ का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। वीवोज़ के जो कैमराज हैं वो जनरली काफ़ी अच्छे होते हैं और वी सीरीज़ जो है वो कैमराज के लिए जानी जाती है। तो यहाँ पर आपको कैमराज डिसेंट देखने को मिलने वाले हैं। काफ़ी यहाँ पर आपको एक ब्राइट फोटोज़ देखने को मिलेंगे और यहाँ पर social media ready type photo देखने को मिल जाएंगे। एडिटिंग वगैरह काफ़ी यहाँ पर आपको अच्छी देखने को मिल जाती है। तो फोटोज़ यहाँ पर आपको काफ़ी डिसेंट देखने को मिल जाएंगी। वीडियो की बात की जाए तो वीडियो भी यहाँ पर आपको डिसेंट देखने को मिल जाएगी। ओवरऑल स्मार्टफोन के कैमराज यहाँ पर काफ़ी अच्छे वीवो ने लगाए हैं। इस स्मार्टफोन की बैटरी डिपार्टमेंट की बात की जाए तो यहाँ पर आपको फोर्टी सिक्स हंड्रेड एम एच की बैटरी देखने को मिलती है। साथ में यहाँ पर आपको 80 वाट की फास्ट चार्जिंग देखने को मिल जाती है, जो कि आपके स्मार्टफोन को 50% 18 मिनट के अंदर चार्ज कर देगी। बॉक्स के अंदर आपको 80 वाट का चार्जर भी देखने को मिल जाता है। तो यहाँ पर ओवरऑल जो है चार्जिंग और बैटरी डिपार्टमेंट यहाँ पर काफ़ी अच्छा वीवो ने लगाया है। इस स्मार्टफोन के अंदर आपको under display optical fingerprint sensor देखने को मिल जाएगा, जायरो सेंसर और बाकी जितने भी सेंसर होते हैं वो सारे देखने को मिल जाएंगे। काफ़ी अच्छा डिस्प्ले देखने को मिल जाएगा। इस स्मार्टफोन की जो एक्सपेक्टेड प्राइस है इंडियन मार्केट के अंदर ये आपको अंडर थर्टी थाउजेंड देखने को मिलेगा, जबकि पाकिस्तानी मार्केट के अंदर ये स्मार्टफोन अभी तक इसके बारे में कोई ऑफिशियल प्राइस के बारे में नहीं बताया गया, लेकिन यहाँ पर हो सकता है कि स्मार्टफोन 1 लाख से तो ऊपर के ही आएगा। इंडियन मार्केट के अंदर ये स्मार्टफोन 16 सितंबर के अंदर लॉन्च हो जाएगा। आपके क्या ओपिनियन है स्मार्टफोन के बारे में कमेंट्स में जरूर बताइएगा। वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। नेक्स्ट वीडियो के लिए अल्लाह हाफिज़। Thanks for watching.